हेलो एवरीवन, आज है 20 अगस्त और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Trident के बारे में। 20 रुपए का ये शेयर है और काफ़ी गिरावट दिखा चुका है, लेकिन थोड़ी बहुत बाउंस बैक भी देखने को मिल रही है। वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि Trident लिमिटेड के शेयर में खरीदारी करने के क्या मौके बन रहे हैं कि नहीं, और अगर बनेंगे तो कहां पर बनेंगे। तो वीडियो को शुरू करूं उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफी ज्यादा हेल्प करेंगे। तो थर्टी एट रुपीज का शेयर है Trident लिमिटेड का, और पिछले एक महीने में अगर हम देखें तो आठ परसेंट की गिरावट भी है। देखिए फोर्टी टू से टूट कर आया था ये थर्टी सेवन पर, वहां से बाउंस बैक किया, दोबारा चालीस रुपए के ऊपर गया, दोबारा टूट के ये थर्टी सेवन पर आया था, अब दोबारा भागने की कोशिश कर रहा है। इवन पिछले एक साल की अगर हम बात करेंगे तो पिछले एक साल में नब्बे परसेंट का ग्रोथ यहाँ पर जरूर हमें देखने को मिल रहा है। तेजी भी थी डेफिनेटली, लेकिन सिक्सटी एट रुपीज पर पहुंचने के बाद ये लगातार टूट रहा है। अगर हम देखें तो भैया पिछले कुछ दिनों से बाजार का मूड काफी अच्छा है। पिछले एक महीने में बाजार ने भैया बहुत अच्छा पैसा बनाकर दिया है, लेकिन Trident में वो तेजी नहीं है। Trident बल्कि टूट रहा है ऐसे हालातों में भी। लेकिन अगर हम पांच साल का ग्राफ देखें तो तकरीबन तीन सौ परसेंट का ग्रोथ है। पेनी स्टॉक हुआ करता था ये, तीन चार रुपए का शेयर था, बढ़िया रफ्तार देखी। अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो Trident डेफिनेटली मेरा मनपसंद शेयर जरूर है, लेकिन साथ ही साथ मैंने ये भी कहा है कि ये महंगा हो तब नहीं खरीदना चाहिए। मैंने पहले भी कहा था कि पचास रुपए के ऊपर मैं Trident को नहीं खरीदूंगा। जब ये पचास रुपए के ऊपर भागने की कोशिश कर रहा था मैंने कहा था कि अब मत खरीदना, लेकिन जब ये तीन रुपए के ऊपर था, चार रुपए के ऊपर था, पांच रुपए के ऊपर था, दस रुपए के ऊपर था, बारह रुपए के ऊपर था, कई सारे मेरे वीडियोस थे खरीदारी के। और अब मेरी जो बाइंग की रिकमेंडेशन है वो मुझे लगता है कि पैंतीस रुपए के आसपास खरीदारी के मौके यहां पर बन सकते हैं। कंपनी डेफिनेटली अच्छी है, लेकिन दिक्कत यहां पर यह हुई कि पिछले क्वार्टर के जो रिजल्ट्स हैं वो उतने अच्छे नहीं आए हैं, और यही वजह है कि एटलीस्ट अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए यहां पर कुछ सोच रहे हो तो एक और क्वार्टर के रिजल्ट्स का आपको इंतजार भी करना चाहिए। Trident को लेकर अगर हम देखेंगे तो कंपनी मिड कैप शेयर है ये, उन्नीस हजार करोड़ से भी ज्यादा का इसका मार्केट कैप है, इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम दो करोड़ से भी ज्यादा के देखने को मिल रहे हैं। और दिक्कत कहां पर हुई? दिक्कत हुई थी जून के क्वार्टर में। ये वो कंपनी थी जो लगातार लगातार अच्छा प्रॉफिट कर रही थी, क्वार्टरली दो सौ करोड़ का प्रॉफिट कर रही थी। लेकिन हुआ क्या, मार्च क्वार्टर में प्रॉफिट कम होकर एक सौ अस्सी करोड़ रहा और जून क्वार्टर में ये और कम होकर एक सौ तीस करोड़ से भी कम रहा। तो दिक्कत यहां पर बहुत ज्यादा आई है, इनके प्रॉफिट में बहुत बड़ी गिरावट हमें देखने को मिल रही है। अट्ठाईस से उनतीस परसेंट की गिरावट पिछले क्वार्टर से कंपेयर करेंगे तो है, और, और पिछले साल के क्वार्टर से अगर हम कंपेयर करेंगे तो ये गिरावट चालीस परसेंट के आसपास की है। तो रेवेन्यू में भारी गिरावट है, सॉरी इनके प्रॉफिट्स में भारी गिरावट है, रेवेन्यू में भी गिरावट है। एक हज़ार छह सौ अस्सी करोड़ का इनका रेवेन्यू हुआ है, जो पिछले क्वार्टर में एक हज़ार आठ सौ सत्तर करोड़ का था।
तो 10% की गिरावट इनके रेवेन्यू में भी हुई है। बीच बीच में इनके प्लांट्स बंद भी हुए थे प्रोटेस्ट के चलते और डेफिनेटली कह सकते हैं कि हालत उतनी बेहतर भी नहीं है। हालांकि जून क्वार्टर में बड़ी बड़ी खरीदारी हुई ज़रूर है, प्रमोटर तो वहीं पर है, 72.94% की होल्डिंग है। एफआईएस ने खरीदारी करी है, म्यूचुअल फंड ने खरीदारी करी है, इंश्योरेंस कंपनी ने भी खरीदारी करी है। 3.13% की जो एफआईएस की होल्डिंग थी वो बढ़ के 3.17% पर आ चुकी है। म्यूचुअल फंड जो अब तक इन्वेस्टेड थे ही नहीं यहाँ पर, उनके पास 0.04% की होल्डिंग आई है। मतलब सिंपल है कि अगर शेयर में गिरावट देखने को मिलती है यहाँ पर तो नीचे के लेवल पर फंड हाउसेज बाइंग करने के लिए आएंगे। यहाँ पर यहाँ पर इंश्योरेंस कंपनी के पास भी कुछ नहीं था, लेकिन अब इनके पास इनके पास भी 0.01% की होल्डिंग है। अब यहाँ पर देखेंगे तो 11 म्यूचुअल फंड स्कीम्स ने पैसा लगाया हुआ है। यहाँ पर प्रमोटर की अच्छी होल्डिंग है और एक भी शेयर गिरवी नहीं है, ये काफ़ी अच्छी बात है Trident में। Trident को लेकर अगर हम देखने की कोशिश करें तो Trident में 31% लोग according to money control user कह रहे हैं कि बेच दो, 54% लोग कह रहे हैं खरीदो और 15% लोग कह रहे हैं कि होल्ड करके बैठे रहो यहाँ पर। Trident को लेकर अगर आप देखोगे तो कंपनी में जून महीने में अगर आप देखेंगे तो बिकवाली हुई है। जो कंपनी में इमीडिएट रिलेटिव्स है, इनसाइडर ट्रांजैक्शन अगर हम देखें तो 15,000 शेयर बेचे गए थे, फिर 60,000 शेयर बेचे गए थे। तो बिकवाली के ट्रांजैक्शन हमें देखने को मिल रहे हैं और डेफिनेटली हालांकि कोई उतना बड़ा ये ट्रांजैक्शन नहीं है, लेकिन कंपनी के रेवेन्यू अगर आप देखोगे तो 5,000 करोड़ के थे, टूट रहे थे, 4,500 करोड़ हुए, लेकिन बहुत बड़ी तेज़ी आई इनके रेवेन्यू में 7,000 करोड़ के आसपास की। अब दिक्कत यहाँ पर ये हुई है कि कंपनी का जो इस बार का प्रॉफिट हुआ, सॉरी इनका जो रेवेन्यू है वो 1,600 करोड़ के आसपास का है, जो कि इसकी एवरेज से भी कम है। कंपनी को ज़्यादा रेवेन्यू कमाना पड़ेगा। प्रॉफिट की अगर हम बात करें तो प्रॉफिट जो 833 करोड़ का हुआ था भैया पिछले साल फाइनेंशियल ईयर 2022 में, जो इस क्वार्टर में पहले क्वार्टर में सिर्फ 130 करोड़ का हुआ है, जो इसकी एवरेज से बहुत कम है। तो ये एक प्रॉब्लम ज़रूर है यहाँ पर Trident में। Trident अगर आप देखोगे तो अभी भी डेफिनेटली सब कुछ अच्छा है यहाँ पर। 23 का इसका पी है, जो सेक्टर पी से काफ़ी बेहतरीन है। 100% एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो, मेरी भी बाइंग की रिकमेंडेशन है, लेकिन किस प्राइस पर वो इंपॉर्टेंट है। खरीदारी करने का सही मौका है क्योंकि शायद ओवरबोर्ड जोन में नहीं, कोई भी रेड फ्लैग नजर नहीं आ रहा है। डिविडेंड भी अगर देखें तो अच्छा पे कर ही रहा है। अगर हम इसी साल अगर हम देखने की कोशिश करें Trident में, तो Trident में इसी साल 36 पैसे का डिविडेंड इसने अनाउंस किया है। उन सबको मिलेगा जिनके पास 18 अगस्त से पहले शेयर्स हुआ करते थे Trident के, मतलब उससे पहले की जिनकी भी बाइंग है। पिछले साल भी दो बार इसने डिविडेंड पे किया था, 36 पैसा 36 पैसा। इस बार हालांकि एक ही बार पे किया है। Trident अगर आप देखोगे तो पैसा बना है लॉन्ग टर्म में, बैंक एफडी से भी अच्छा पैसा बना है। होल्डिंग डेफिनेटली अच्छी खासी होल्डिंग देखने को मिली है। म्यूचुअल फंड्स ने खरीदारी करी है, डोमेस्टिक ने खरीदारी करी है, एफआईएस ने खरीदारी करी है, तो बिकवाली किसने करी है? तो बिकवाली 23.92% की जो होल्डिंग थी रिटेल और अदर्स की, वो 23.84 पे आ चुकी है। मतलब रिटेल और अदर्स ने यहाँ पर बिकवाली करी है।
देखो ओवरऑल मैं Trident को लेकर एक ही चीज़ कहूँगा कि कंपनी अच्छी है, टेक्सटाइल इंडस्ट्री से जुड़ी हुई कंपनी है और सरकार भी इस सेक्टर पर काफ़ी ज़्यादा फोकस कर भी रही है, क्योंकि हम सबने देखा कि कोविड में जो टेक्सटाइल से जुड़ से जुड़े हुए ऑर्डर्स थे वो फुलफिल नहीं कर पाया इंडियन कंपनीज और वो चले गए थे उस वक्त पाकिस्तान और बांग्लादेश की तरफ। और सरकार ये बिल्कुल भी नहीं चाहेगी कि ऐसा कुछ दोबारा भी हो और सरकार इसीलिए काफ़ी बड़ा इंसेंटिव प्रोवाइड भी कर रही है इंडियन टेक्सटाइल्स कंपनीज को। और उस इंसेंटिव में Trident को भी रखा गया है, 300 करोड़ जितना Trident को भी मिल सकता है आने वाले दौर में। तो अगेन अच्छी बात है ये, और Trident डेफिनेटली मेरे हिसाब से अच्छी कंपनी ज़रूर है, लेकिन अभी सिचुएशन जो है वो उतनी ज़्यादा क्लियर नहीं है, क्योंकि कंपनी के ऊपर कई सारे प्रोटेस्ट चल रहे हैं जहां पर इनके प्लांट्स डेफिनेटली टेक्सटाइल को भैया ज़रूरत पड़ती है ज़्यादा पानी वगैरह की, तो किसान इनके खिलाफ आंदोलन भी किए थे जो हमने देखा भी था पिछले कुछ दिनों पहले ही। और इसके अलावा दिक्कत यहाँ पर यह भी है कि इनको प्लांट बंद भी करने पड़े थे और जिसकी वजह से इनके रेवेन्यू और प्रॉफिट दोनों में गिरावट देखने को मिल रही है। अब ये मामला कितना लंबा खींचता है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा, लेकिन अभी के लिए मैं इतना ही कहूँगा कि गिरावट का इंतजार करना चाहिए। अभी भी 38 मैं कहूँगा कि बाइंग करने का उतना अच्छा मौका नहीं, लेकिन अगर 35 रुपए के नीचे जाता है तो वहाँ पर खरीदारी के आपको अच्छे खासे मौके बनते हुए नजर आ सकते हैं। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक कर, शेयर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को आगे भी फॉरवर्ड ज़रूर करिए। Thank you.